झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस और आरजेडी की सरकार जब से तीन वर्षों से लगातार नौजवानों को कि आत्मा को झकझोरने का काम किया, यहाँ पर अनुबंध कर्मचारियों की सेवाएं समाप्त करने का काम किया, और कल जो घटना घटना घटी है, जिस प्रकार से पुलिसिया रवैया अपनाया गया है सरकार के इशारे पर, सत्ताधारी दलों के इशारे पर जो कल लाठीचार्ज हुआ है, वो वा-, वास्तव में ये आपातकाल की याद दिला रही है। तानाशाही की प्रवृत्ति है और जो बेचारे जिस ढंग से लोगों को चोट लगी है, आज तक कोई सरकारी मुलाजिम, कोई जनप्रतिनिधि नहीं सत्ताधारी दल का आया जो इनके हाल चाल को भी जानने का प्रयास किया गया है। हम सब लोग भारतीय जनता पार्टी के पूरी तरह से इनके आंदोलन के साथ हैं और मुझे विश्वास है कि हर इनकी समस्याओं को सुनने के लिए हम सरकार को बाध्य करेंगे। सरकार से रास्ता निकालना पड़ेगा या तो सत्ता से बाहर जाना ही पड़ेगा इस सरकार को।
इस बीच हुआ क्यों कि जब लोग जुटे हम लोग तो उसी में से कोई बाहरी हम लोग के बीच का कोई नहीं था, कोई एक आध आदमी ऐसा था जो उस तरह का हुड़दंग किया। अचानक पुलिस को एक बहाना मिल गया और पीछे से आई और एकदम जबा तबा तोड़ जो है सबको, महिलाओं को, जितने पुरुष थे माने सबको तबा तोड़ जो है लाठी बरसाना शुरू कर दिया। एकदम दौड़ा दौड़ा के मारना चालू किया। जो गिर गया है उसको भी लात जूता से मारा, एकदम फैट से मारा। और जो महिलाएं जो बचने के लिए वहाँ बैठी थी, जो शांति से, उन लोगों को भी जो है पुरुष पुलिस जो है मारे एकदम।
कितने साथी हैं आपके और किस तरह का जख्म है अभी?
देखिए हम लोगों का क्या है कि कल कम से कम 30 से 35 आदमी घायल हुए हैं। कि अभी रिम्स में देखिए, आप जाके देखिएगा, एक आदमी का तो पूरा पैर ही टूट गया है, हड्डी टूट गया है, जिसको दीपक जी अभी आए थे। और प्लस अनगिनत ऐसे लोग हैं जिनका माथा फट गया है, हाथ टूट गया। अभी हम लोग के बीच में है, देखिए जैसे ये इनको भी देखिए, कल कल गिर जाने के बाद इनको जो है लाठी से इतना मारा कि इनका पेट फट जाता।
इनको पेट में बहुत कि देखिए क्या स्थिति है, पेट फट जाता।
ऐसा कई लोगों को मार के घायल किया गया। और उसके बाद जो है 25 से 27 आदमी के बीच में जो है लोगों को गाड़ी में ठूस के कल कोतवाली थाना में लेके जाया गया, जो अभी तक नहीं छोड़ा गया, अभी भी सब लोग वहीं हैं। और हम लोगों को बोला गया है कि अगर अभी आप लोग धरना प्रदर्शन में बैठिएगा तो आप लोग को जो है सभी को जेल भेज देंगे और जो बचल खुचल लोग हैं उनका भी पैर हाथ तोड़ देंगे। हम लोग का धरना अभी जारी रहेगा। हम लोग अभी यहाँ से जो है सभी का इलाज उलाज करवा देते हैं, सभी को जो है ठीक कर देते हैं। और उसके बाद हम लोग जितना लोग हैं अभी morabadi में सब लोग जुटे हुए हैं, हम लोग का अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन चालू रहेगा। कल हमारे कल हमारे कमलेश राम जी को जब पता चला, इन्होंने भी हम लोगों का समर्थन किया और कल रात भर ये भी रहे उन लोगों को छुड़ाने के लिए। पर हम लोग को जो है बड़ा बाबू सीधे बोल दिए कि एसपी साहब का आदेश आएगा उसके बाद हम लोग कुछ करेंगे, पर अभी तक नहीं छोड़ा गया है। हम लोग आगे इस लड़ाई को जारी रखेंगे।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।